अभी तक हमने वेव्स के बारे में बात कर लिया कि वेव्स क्लासिफाई कर लिया कि वेव्स हमारे पास कितने तरीके की होती है अगर अगर मैं वन डाइमेंशन टू डाइमेंशन भी बात करता हूँ तो जब हमने ट्वेल्थ क्लास में उलेक्ट्रमाइटिक वेव्स पढ़ा था तो महाँ पर हमने उन वेव्स का सूपर पोजिशन किया तो क्योंकि महाँ पर रम नंकी चार परामिटर पढ़े ते इंटर तरीके से वेव्स की कुछ फिनोमंटर हैं जिनको वेव्स सैटनी स्वाइश करती जैसे अगर हम क्युक्िे हम इस सेक्षिन के इंदर मेिक हbn कर्य था था मेकैनिकल वेव्स उन्सको सैटिस्वाइल करती है और उसके लिह इंपॉर्टेंट है उनीड़ोंका सब्र पोजि पर चुके एक बार में रिकॉल करा देता हूं कि for example you are having two different waves and they are traveling medium without affecting the motion of each other दो ये ट्रेवल कर रहे हैं एक दुसरे का motion अफेक्ट महीं कर रही है तो उस case में क्या होता है कि resultant displacement जो होता है किसी particle का medium में वो उन दोनों waves के displacement के vector sum के equal हो जाता है this is called the superposition clear suppose आपके पास दो waves है जिन मेंसे एक waves का displacement हमारे पास y1 है दूसरी waves का displacement आपके पास y2 है for example y1 दे दिया हमारे पास a sin omega t minus kx और दूसरी wave का displacement दे दिया d sin omega 2 t minus k2 x omega 1 तो यह दोनों waves अगर medium में propagate कर रही है तो जो resultant wave होगी उस wave का displacement होगा वो इन दोनों waves के displacement के vector sum के equal है clear हुआ this is called the principle of superposition अब principle of superposition के कुछ important features क्या है कि चाहे हो हमारे पास mechanical wave हो चाहे हो हमारे पास select magnitude waves हो दोनों की दोनों waves principle of superposition को satisfy करते हैं लेकिन बस कहां पर यह apply नहीं करेगा अगर हमारे पास waves के पास amplitude बहुत large हो जाता है यह वाला factor amplitude वाला factor अगर बहुत large हो जाता है तो आप principle of superposition को apply नहीं करते क्योंकि वह applicable ही नहीं होता अब superposition से हमारे पास कौन कौन से फिनोमेनाज पर satisfy होंगे जारा एक बार उनको देख लेते हैं जैसे अगर waves होती है वह interference भी शो करती है कि यह interference हमारे पास electromagnetic waves में भी होता है और mechanical waves में भी होता है beats stationary waves इस सब हमारे पास यहां पर इसके behavior होगेगी यह फिनोमेनाज यह शो कर देती है clear यहां पर हम यह तीन ही पढ़ने वाले इंटर्फेरेंस इंटर्फेरेंस में आपको अल्रेड़ी बता चुका हो इंटर्फेरेंस कब होता है जब हमारे पास waves इस पोहेंट सोर्स का फिनोमेना शो करती है और कोहेंट सोर्स क्या होता है जब उनके पास सेम फ्रीक्वेंसी होती है और नेरली पास तो अगर हमारे पास दो कोहेंट वेवस होती है वह हमारे पास सेम डार्फेरेंस में प्रॉपगेट करती है और वह सुपर पूचिन करती है तो उसकेस में क्या होता है कुछ जगा पर इंटेंसिटी इंक्रीज हो जाती है मैक्सिमम हो जाती है कुछ जगा पर इंटेंसिटी डिक्रीज हो जाती है मिनिमम हो जाती है दिस फिनोमेना उफ इंटेंसिटी वेरीशन इस काल्ड इंटर्फेरेंस सेम जो हमने इलेक्ट्रमेड़ी वेवेज में पढ़ा है सेम एप्लिकेबल है यहाँ पर और एक चीज़ और बतायता हूं जितने भी फॉर्मुलेज हम एम वेवेज में इंटर्फेरेंस के पढ़ दूसरी वेव ली थी यहादा रहा दिखुम में बताता हूं आपको फॉर एक्जम्पल आपने फस्ट वेवली वाई वाई वन इस इक्वल्स टू एवन साइन ओमेगा टी प्लस फाई सपोज इसका इनिशल फेस गिये है दूसरी वेवली वाई टू इस इक्वल्स टू सुर्स्ट होनका जो फेरेंसरे हैं फेस difेश में डेल्टा फाई विच इस कॉस कितना होता है थीटा यह थीटा इस दर फेज जिफिर्स इसको इसके जो रिजल्ट करके करके आएगा वो डेल्टा फाइगे को लाएगा ठीक है तो यह resultant amplitude होता है और आपको पता है कि intensity is proportional to square of amplitude तो यहां से आप intensity भी निकाल सकते हैं i is equal to i1 square plus i2 square plus twice of root of i1 i2 cos theta और theta के जगा पर प्चाओ तो डेल्टा 5 भी लिख सकते हैं कि एक तो रिजल्टेंट वेव का जो intensity होती है यह resultant amplitude होता है यह resultant intensity होती है कि अब यह interference कितने तरीके के होते हैं यह भी मैंने आपको बताया था एक होता है मारे पास constructive interference सब revise हो रहा है आपका दूसरा होता है मारे पास destructive interference constructive interference क्या होता है constructive interference वो points होते हैं जहां पर जो waves होती है वो same phase में होती है वहाँ पर intensity maximum हो जाती है constructive interference पर a maximum होता है a maximum कैसे निकालते है that will be a1 plus a2 और i भी maximum होती है और maximum intensity कितने हो जाएगी i1 plus i2 plus sorry i1 plus i2 root of i1 plus root of i2 to the whole square this is maximum intensity clear तो constructive interference वहां पर होता है जहां पर हमारे पास यह phase difference कितना होता है हमारे पास जीरो टू पाई फॉर पाई शिक्स पाई जहां पर हमारे पास डेल्टा फाई जो होता है टू एंड पाई का इंटीग्रल मल्टिपल होता है वहां पर intensity और amplitude दोनों maximum हो जाते हैं और अगर डेल्टा फाई टू एंट पाई का इंटीग्रल मल्टिपल है तो पाथ डिफ्रेंस वह हमारे पास एंड लेंडा का मल्टिपल हो जाता है जहां पर n की वैल्यू 0 1 2 3 होता है अगर हमारे पास destructive interference है तो destructive interference का मतलब क्या है कि जो डेल्टा फाई है वो 2n प्लस 1 पाई और जो हमारे पास पाथ डिफ्रेंस हो जाएगा वो 2n प्लस 1 इंटू लेंडा बाई 2 half of the wavelength का odd integral multiple होता है और उन जगह पर क्या होता है amplitude और intensity minimum होती है so minimum amplitude is a1 minus a2 और minimum intensity कितनी हो जाएगी that is root of i1 minus root of i2 to the whole square so this is the minimum intensity clear हुआ तो यह सब हमने कहां पढ़े थे constructive or destructive और constructive interference में क्या होता है maxima होता है जिसको हम आपर bright fringe बोलते थे लेगन यहां पर maximum बोलते है destructive interference में minima होता है आप डार्क fringe बोलते हैं याद आ रहा है चीजिए या नहीं आ रही है तो फिर महां पर जो हम आप calculate करते थे fringe width की पोजिशन तो अगर यहां पर हमें calculate करना है कि वाट इस दा सापरेशन बिटुन दा मैक्स तू मैक्सिमाज अंड़ टू मिनिमाज पर सेंवह अप्लाई हो जाएगा इसके अप्रफियू अगर दोवेश्च का एंप्लिटूड तो अगर दोवेश्च हमारे पास मिलडियम में हैं और उन दोनों वेश्च का एंप्लिटूड सब्सक्राइब लेकिन उनकी फ्रीक्वेंच इज सेंट नहीं हैं सेंट नहीं का मतलब यह नहीं कि एक्सिताए अगर हंडिट्र हार्ट्ट थो दीनर्ट हर्ट थे ट्यू सब्तियोरू किता थे त्यूज्ट होता है कि कुछ जगह पर intensity increase हो जाती है कुछ जगा पर intensity decrease हो जाती है और यह increase और decrease होता है, periodic होता है. This periodic increase and decreasing of intensities is due to which sound waves is decreasing and decreasing. So this is called the beats. तो होता क्या है इसके अंदर? Suppose हमारे पास एक wave है, हमारे पास Y1 is equals to A sin omega 1 t और दूसरी wave है, Y2 is equals to A sin omega 2 t और मैंने क्या mention कि आपको? इन दोनों का जो difference है, that should be less than 10. 10 hertz, basically. तो उस case में क्या होता है? कि जब मैं इनका superposition करता हूँ, Y is equals to Y1 plus Y2, तो इसको अगर मैं थोड़ा सो solve करने कुशिश करता हूँ, तो यह हो जाएगा, A common आजाएगा, यह जाएगा sin omega 1 t plus sin omega 2 t. तो इनको जब solve करते हो, sin c plus sin d का formula लगाके, तो जो final result बनके आता है, वो बनके आता है, Y is equals to 2A cos 2 pi n1 minus n2 t upon 2 into sin 2 pi n1 plus n2 t upon 2. यह result 1 क्या आता है, मैं परस. अब इस result में क्या हुआ, कि यह वाला जो section है, तो इस पूरे को अगर मैं call करता हूँ, अगर मैं करता हूँ इसको ऐसे रिख देते हैं, अगर मैं compare करता हूँ, इसी तरह की नई वेव से, Y is equals to A sin omega dash t अब आप सोच रहा हूँगे, यह n कहां से आया, omega is equals to 2 pi n होता है, बिटा, तो मैंने omega 1 के लिए 2 pi n1 लिग दिया, omega 2 के लिए 2 pi n2 लिग दिया, तो अगर resultant wave यह हो गई, और इसको मैं compare करता हूँ, A sin 2 pi nt, तो यहाँ से compare करने से आपको एक result मिला, तो पहला result क्या मिला, कि resultant wave का जो amplitude है, वो हो जाएगा, 2 A cos 2 pi n1 minus n2 t upon 2, तो अब resultant wave जो है, उसका amplitude constant नहीं है, यह resultant wave का amplitude भी, frequency के differences के according change हो रहा है, देख रहे हैं आपको, और जो resultant wave है, उसकी frequency कितनी हो गई, n, यहाँ से इसको compare करो, n is equals to, n1 plus n2 upon 2, तो beats में, जो resultant wave होती है, उसकी frequency, उन दोनों के sum का आधा हो जाती है, average हो जाती है, average frequency से wave travel करने लगती है, beats में, लेकिन उसका amplitude होता है, उसके amplitude की भी अपनी कुछ ना कुछ frequency होती, जिसकी होज़े से वो periodically change होता रहता है, प्रियोडिकली चेंज होता रहता है, समझाता हूं आपको एक diagram से देखिए, माल लीजिए, यह आपके पास एक wave है, वाई वाई और यह इस तरीके से, माल लीजिए, इसका amplitude दे रखा है आपको ए और frequency जो दे रखिया है हमारे पास, चलो, एन से explain करता हूं, माल लीजिए, amplitude दे रखा है हमारे पास, और जो frequency दे रखिये इसके आपको, वो दे रखिया है 20 Hz, एक और दूसरी wave है आपके पास, वो थोड़ी अलग है, उसका amplitude भी अलग है, और frequency भी अलग है, देखाए, amplitude भी different है, frequency भी different, माल लीजिए, इसका amplitude जो है, वो कितना है, twice of a, अच्छा, दोनों का उन्हें सेम लिया तो, तो सेम ले लेते हैं, amplitude भी इसका, हमारे पास a ही है, लेकिन इसके frequency अलग है, suppose this is 25 volts, clear, तो जो resultant wave होगी, beats में, this is y2, जो resultant wave आईगी, उस resultant wave में क्या होगा, कि कुछ इस तरीके से होगा, फिर हमारे पास increase हो जाएगा, फिर increase हो जाएगा, तो यह इस तरीके से हो जाएगा, देखे, आप, समझ रहे हैं, फिर एक बार गोंगा, और जो frequency हो जाएगा, वो गैने फिर आउड़का सम, 20 plus 25 by 2, एकष थो, हाफ कर दें, तो का कितना हो जाएगा? तो इसमें क्या है देखिए कि एक वेव और दूसरी वेव की फ्रिक्वेंसिस के बीच में डिफ्रेंस है यहां पर हमें टर्म पढ़ते हैं बीट बीट क्या होती है किसी एक वेव का दूसरी वेव के रिस्पेक्ट में जो वाइब्रेशन का डिफ्रेंस वाइब्रेशन का डिफ्रेंस natal जब एक स्टेप आगे हो जाता है दैनि factors inis is called one beat, और जितने time में हमारे पास यह होता है, that is the time for one beat, और एक second में ऐसी जितनी beats बनती हैं, that is called the beat frequency, so beat frequency कौन हुई, this is the beat frequency, क्योंकि two से तो two cancel हो जाता है ने बिटा, this is called the beat frequency, तो जब beats में हम discuss करेंगे तो जो important point है, वो beat frequency ही है, beat frequency, basically beat frequency is the difference of frequencies of the two waves, तब यहां से calculate करते हैं beat frequency, और amplitude की frequency क्या होगी, that is n1 minus n2 upon 2, मैंने क्या बोला, one beat क्या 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 लाएगा, जब हमारे पास source की frequency, one vibrational extra होती है, दूसरे wave के respect में, then it is called one beat, ठीक है, और number of beats in one second is called beat frequency, और एक beat को complete होने में जो time लगता, that is called the time period, बासन गाया, दूसरा, अब interference और beats में difference क्या है, देखो interference में मारे पास frequencies, same थी, beat में frequencies में slight difference था, उनका difference less than 10 था, अगर difference 10 से ज़्यादा होगा, तो क्या होगा, आपको जो beats है वो सुनाई नहीं देगी, इसलिए अगर आपको audible beats चाहिए, तो आपको उनका difference, frequencies का difference 10 से less होना चाहिए, दूसरा, interference में जो intensity pattern है, वो permanent होता, beats में जो intensity pattern होता है, वो temporary होता है, interference में जो intensity parameter होता है, वो position का function होता है, और beats में जो intensity parameter होता है, वो time का function होता है, फेक्टेइंट डिदेट वोगी पेस्ट में इंसेटि टी डिपेंडेंट फिरी कुछ ने को निमेरिकल करते हैं तो महाँ पर हमारे बारा सकर्फ के वह का इंग्चेन करने के बाद या उसके उपर वैक्सिंग कर करने के बाद भी तो इसमें कुछ चीजे ध्यान रखने वाली यह हैं कि जब भी आप उनको फाइलिंग करेंगे उसकी किसी क्राउंग को तो तो frequency बढ़ जाती है और अगर उस पर कुछ wax लोड करते हो तो frequency decrease हो जाती है तो यह ध्यान रखना कि अगर आपने filing की है तो frequency increase हो जाती है अगर आपने waxing की है तो frequency decrease हो जाती है तो you have to just calculate the difference और difference calculate करते हैं तो आपको और आप से beats मिल जाती है बतातों में किस तरह के questions आते हैं और कैसे इसको calculate करते हैं सपोज आपको एक question दिया कि आपके पास एक tuning fork है उसकी frequency जो दे रखी है आपको 158 hertz दे रखी है और वो 3 beats per second produce करता है एक second में 3 beats होती है हमारे पास अगर वो 3 beats per second produce कर रहा है तो obviously बात उसके पास कोई और frequency भी होने चाहिए तो एक और tuning fork है जिसके साथ मिल के यह produce करता है चेक है अब उसकी जो arm है उस पे हो सकता है कि vaccine की गई हो हो सकता है कि उस पे filing की गई हो क्योंकि तब भी तो frequencies का difference होगा अगर हमारे पास पहले वाला tuning fork और दूसरे वाला tuning fork दोनों की frequency 158 होती ही तो तो क्या beats generate होती नहीं होती क्योंकि इन दोनों के frequencies का difference 0 आ रहा है तो there is no beats लेकिन beat frequencies 3 आ रही है तो इसका मतलब या तो यह इस से 3 ज्यादा होगा या यह इस से 3 कम होगा क्योंकि difference की बात कर रहा है वो यह तो नहीं कह रहा है कि increase होना चाहिए नहीं होना चाहिए अगर हमारे पास 158 प्लस 3 है तो इसका मतलब यह हुआ कि इसके उपर frequencies जो है इसकी बढ़ी है तो frequencies बढ़ी होने का मतलब क्या होगा विटा कि आपने इसको filing किया और frequency घटी है तो घटी होने का मतलब क्या होगा आपने इसको वैक्सिंग किया तो दो possibilities होती है कि अगर हमारे पास दो यह tuning fork वेस में तो अगर एक frequency 158 दे रखी और 3 beats per second की बीट frequency generate हो रही है तो या तो यह हमारे पास कितना हो जाएगा 161 होगा या हमारे पास ही कितना हो जाएगा 155 होगा तो उन दूसरे tuning fork की दो ही possibilities है जातो हो हमारे पास 161 की frequency लेके बैठा है या वो 155 की अब आपको बताना है कि कौम सी होगी और जो यह वाला है यह इन दोनों के बीच में लाई करेगा अब बताओ कैसे calculate करो देखो आप कैसे चेच करते हैं अगर मेरे पास answer 161 है तो अगर आपने filing कर दी तो इसकी frequencies और बढ़ेगी ना filing करने के बाद इसकी frequencies बढ़नी चाहिए तो अगर यह बढ़ गई तो इन दोनों का difference अभी तो लेकिन हैं लेकिन difference और ज्यादा बढ़ जाएगा अगर अगर हमारे पास कि वैक्सिंग कर दी और यह 155 अगर हमने वैक्सिंग कर दी तो वैक्सिंग करने के बाद क्या होगा frequency reduce हो जाएगी frequency reduce हो जाएगी तो अभी भी हमारे पाद difference बढ़ जाएगा तो दोनों केस में difference बढ़ रहा है तो question क्या कह रहा है कि अगर हमारे पास किसी दूसरे आम tuning fork के आम को file करते हैं और beats जो है वो seven beats per second हो जाती है तो बता यह कि उसकी frequency कितनी होगी बेटा सीधी सी बात है तो beats जो है वो seven हो जा रही है तो beats increase हो रही है तो increase तो बहिया उपर वाले में भी हो रही है नीचे वाले में भी हो रही है लेकिन कई बार question में क्या होता है कि आपका difference जो होता है वो चेक नहीं होता आप नहीं पता लगा पाते है जैसे अगर हमारे पास situation ऐसे हो कि suppose इसकी frequency 158 ही है और यह stem किसी दूसरे tuning fork के साथ मिलके 5 beats per second generate कर रहा है और अगर मेरे पास जो दूसरा tuning fork है अगर उसमें कुछ impurity add कर दी जाए तो beat frequency decrease हो रही है decrease in beat frequency तो आपको बताना है कि दूसरे tuning fork के frequency कितनी होगी कुछ नहीं लिया कि कितनी होगी उसने बोला कि decrease हो रहा है beat frequency में अगर उस पे हमने कुछ impurity add कर दी on impurity addition impurity add करने पर अगर उसकी beat frequency decrease हो रही है तो बताओ दूसरे tuning fork की frequency क्या होगी तो देखो 158 hertz है 5 beats per second है तो सबसे पहला काम आपका क्या होगा इनका difference निकाला या तो यह होगा 158 plus 5 या होगा यह 158 minus 5 इसका मतलब या तो यह होगी 163 hertz या फिर हमारे पास होगी 153 hertz दोनों में से यह possibilities बनती है तो अगर आपने impurity add कर दी मतलब आपने waxing कर दी तो अगर waxing add कर दी तो waxing add करने से क्या होगा वह higher पर जाना चाहिए lower पर जाना चाहिए waxing add करने से उसकी frequency reduce हो जाएगी और अगर frequency reduce हो जाएगी तो जो difference बढ़ जाएगा और अगर difference बढ़ जाएगा तो इसका मतलब bit frequency increase हुई लेकिन वह तो कह रहा है कि there should be a decrease in bit frequency so the answer should be 153 hertz क्योंकि 153 hertz already है आपने waxing कर दी तो आप क्या होगा difference जो है हमारे पास N है और difference के साथ हमारे पास यह हमारे पास हो जाएगा एन माइनस bit frequency और यह जाएगा N plus bit frequency ध्यान देना आपने waxing कर दी waxing कर दी तो आपका अच्छा मुझे बताओं आपके पास तीन ट्यूनिंग फॉर्ट के एक की फ्रीट्वेंस है दूसरी की frequency होटेशन आ दूसरी की फ्रीट्वेंस चैल्कुलेट करें न तूसरी की रिक्वेंसी ट्यूहंड़ड करें in यह के हैं 13 टीन का कैसे निकाल नंगप आगर इन दोनों को लेटा तो तो bit frequency कितनी आती, 3 आती, इन दोनों को लेता, तो bit frequency कितनी आती, 4 आती, और इन दोनों को अगर मैं लेता, तो ब्रीक फ्रिक्वेंसी कितने आती, 7 आती, तीन है तो 3 possibilities बनेगी, या तो ये first 2 हो जाएगी, या second 2 हो जाएगी, या पहली और आकरी हो जाएगी, आपको क्या करना है, आपने ये वाला situation calculate कर ली कि अगर ये दोनों होती है, तो ये 3 हो जाएगा, ये 2 होती है, 4 हो जाएगा ये दोनों होती है, 7 है, अब आप क्या कीजिए, इस वाले को ऐसे लिखिए, 1 by 3, 2 by 3, 3 by 3, आपने क्या करना है, 1 second को इसमें equally divided कर देने, तो ये 3 था तो इसको हमने equally 3 पार्ट में डिवाइड कर दिए, अब ये तर 4 था, तो इसको equally कितने पार्ट में डिवाइड कर देने, 4 पार्ट में, 1 by 4, 2 by 4, 3 by 4, 4 by 4, क्या, 7 है, इसको equal कितने पार्ट में डिवाइड करेंगे, 7 भी करेंगे, 1 by 7, 2 by 7, 3 by 7, 4 by 7, 5 by 7, 6 by 7, 7 by 7, अब मुझे बाद बताएगे, इसमें जो common होंगे, जो equal होंगे, महाँ पर beats नहीं बनेगी, तो common क्या है इतनी दो में, stationary waves, third is stationary, यह important है, important क्यों है, क्योंकि यहां से बहुत बार कोशिन बनता है, stationary waves को समझने से पहले, हमें एक चीज समझने पड़ेगी, कि दो तरह के end होते है, एक होता है, open end, एक होता है, closed, ठीक है, open end को हम free end भी बोल देते हैं, और इसको हम fixed end भी बोल देते हैं, इसको free boundary भी बोलते हैं, कोई फार्प नहीं पड़ता, तीन में से कुछ भी ध्यान से समझने हैं, तो जब भी हमारे पास कोई progressive wave travel करती है, और वो किसी open end से hit होती है, अब open end कैसे होते हैं, आपके पास ये pipe है, ये एक तरफ से बंध है, और एक तरफ से खुला हुआ है, तो जो खुला हुआ हिस्सा है, उस जगह पर क्या होता है, कि बाहर की जो pressure difference होगा, और अंदर का जो pressure होगा, उन दोनों में कुछ नो कुछ variation होगा, तो यहां पर भी एक boundary होती है, लेकिन वा अप्चिल में अप्यर में तो, तो जब ट्रेवल करके, वो इन बाउंडरी को हीट करती है, तो बाउंडरी को हीट करने के बाद वो रिफ्लेक्ट हो जाती है, वापिस आजाती है, तो जब वापिस आजाती है, तो दो possibilities होती है, या तो वो exactly वैसे ही वापिस आजाती है, जैसे normally हीटोके आती है, या दूसरा, वो अपना path reverse करके वापिस आजाती है, मेरा कहने का मतलग यह है, कि suppose यह हमारे पास एक rigid boundary है, या simply आपके देख्वाँ, यह वेव हमारे पास ऐसे गई, और वापिस भी हमारे पास यह, ऐसे ही आ गई, कैसे, ऐसे, दूसरा किस क्या है, यह जाती होई वेव है, और यह reflect होके आती होई वेव, दूसरा किस क्या है विटा, कि यह वेव हमारे पास गई, और जब वापिस आई, तो वो ऐसे होके आ गई, अब आप देखो, दोनों में difference clear हुआ आपको, एक वेव में क्या हुआ, वो जिस पात से गई थी, आने के बाद वापिस उसी पात को retrace कर रही है, उसी के उपर चलती हुए आ रही है, दूसरी क माक्सिमम थी, वहाँ पर मिनीमम दिखा रही है, तो यह वाला जो फिनोमेना होता है, यह free end में होता है, free end का मतलब क्या हुआ, there is no phase change, same phase में wave travel होके आती है, जो हमने reflection में पढ़ा था, और जब reflection होता है, तो मैंने आपको बताया था कि pi का phase change होता है, 180 degree phase shift हो जाता है, जब म कराई थी, कि जो oil surface के उपर interference जब होता है, तो जब हमने constructive, destructive interference due to reflection के अलपनेट किया था, वहाँ पर मनें lambda by 2 एक्स्टाइड किया था, तो जब pi का phase difference होता है, तो लेमड़ा बाइटू का part difference होता है, तो महां मैंने बोला था, reflected wave के पास एक additional part difference होता है, लेमड़ा बाइटू, क्यों हो, क्योंकि उनकी boundary rigid boundary होती है, तो rigid boundary के पास, pi का phase difference होता है, या लेमड़ा बाइटू का part difference होता है, यह हमरे पास same phase में आता है, और part difference नहीं होता है, यह दो चीजे ध्यान रखने वाली बात है, तो जब भी हमारे पास कोई progressive wave, किसी boundary से hit होके वापिस आती है, तो जिस speed से गई है, वो उसी speed से वापिस आ गई, तो जब वो वापिस आती है, तो वो उसी के साथ superimpose करती है, तो incident beam और reflected beam, जब उनका superposition होता है, तो क्या होता है, कि हमें appear होता है कि wave जो है, वो अपनी जगा पर stationary है, वो कहीं गई है, लेकिन कुछ जगा पर हमारे पास उसमे amplitude maximum हो तो wave हमें कुछ इस तरीके से एपियर होती है, तो एक हमारे पास इसमें आती होई, जाती होई wave है, एक हमारे पास आती होई और यह इस boundary से reflect होगी, तो this is called the stationary wave, तो actually में यह हमें appear होती है, कि यह अपनी जगा पर खड़ी है, तो stationary waves में क्या होता है, stationary waves में जो waves होती है, वो actual म travel नहीं करती है, तो मैं कहुंगान कि जो wave velocity होती है, stationary wave की वो zero होती है, लेकिन जो progressive wave है, जो initially वो incident हुई थी, उसके पास तो कुछ ना कुछ wave velocity थी, जो reflected wave हो, उसकी भी same wave velocity है, तो इससे क्या हुआ हुआ हमारे पास, जो resultant wave velocity है, वो zero हुई, अच्छा, कई बार आपसे question वो प identical progressive wave बनानी है, तो वो कैसे बनाएंगी, there is only one method, to generate identical progressive waves, and that is, reflection through a rigid boundary, अगर wave reflected हो रही है, चाहे वो boundary rigid हो, चाहे वो boundary free हो, तो जब वो wave reflect होगी, तो जो reflected wave होगी, उसके पास same velocity होगी, और वो मैं कहूँगा कि exactly same progressive wave phenomena show करेंगे, इसके अलावा कोई और method नहीं है, identical progressive wave बनाने का, यह चीज़ ध्यान लख लो, ठेक है, दूसरा, stationary waves generate करने के लिए, progressive wave identical होने चाहेंगे, अगर progressive wave identical होने चाहेंगे, आपने दो different progressive wave ले ले ली तो वो stationary waves नहीं ही बनाएगे, the two waves should be identical progressive wave, after their superposition, we get stationary wave, तो identical progressive wave कब बनती है, जब reflection होता है, that's why we need a boundary, for the propagation of these stationary waves, और क्योंकि यह stationary waves अपने खड़ी हैं, तो अपनी जगापर ही चलती रहती है, तो इनको standing waves भी बोलते हैं, तो कुछ जगापर इनकी intensity maximum होती है, कुछ जगापर minimum होती है, और वो periodically change होती है, ठीक है, दूसरा, progressive wave तो हमारे पास लंबे time तक चलती रहती है, एक long distance को cover करती है, उनका जो position factor होता है, बहुत बड़ा होता है, but stationary wave का जो pattern होता है, वो एक limited region के लिए ही होता है, जब तक हमारे पास boundaries की कुछ limitations है, अगर हमारे पास boundaries की limitations नहीं है, we cannot generate stationary waves, so मैं click सकता हूँ, कि only and only for limited regions, ऐसा नहीं कि आपने generate कर दियो और यहां से start करी और वो चली गए बिल्ली पर, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है, तो जिस तरह के हमारे पास boundaries हुई, दो तरह की boundary बनी, rigid boundary और free boundary, तो दोनों तरह की boundary के लिए हमारे पास दो तरह की stationary waves generate हो, अब दोनों तरह की stationary waves में क्या होता है, देखो, free end और rigid end का समझाता हूँ, यह एक section बना दिया आपने free end का, दूसरा बना दिया आपने rigid end का, free end के case में क्या होता है, कि देखे भईया, यह wave जो है, इसको ऐसे बनाता हूँ, यह हमारे पास free boundary है, यह wave आई, और यही wave चली गई, आप identify नहीं कर पाएंगे, कौनसी wave आई, कौनसी wave गई, clear, तो अगर यह हमारे पास y1 है, यह हमारे पास y2 है, और suppose y1 जो है, हमारे पास कितना है, a sin omega t minus kx, तो y2 की value कितनी लेते हैं, a sin omega t minus kx, am I right, मैंने क्या बोला, identical progressive यह होनी चाहिए, तो identical, same amplitude, same frequency, same position, same wave number, सब कुल same होना चली है, लेकिन यहापर एक गलती किया है, क्या गलती किया है, एक wave positive x-axis में चल रही है, एक wave negative x-axis में चल रही है, तो अगर y1 हमारे पास positive x-axis किया है, तो उसकी equation तो सही है, लेकिन y2 जब negative होती है, मैंने आपको बताया था, यहापर sin plus का होता है, तो अब जब इनका superposition होगा, तो जो resultant wave होगी, वो होगी आपके पास stationary wave, इसकी equation क्या बन जाती है, a sin omega t minus kx plus sin omega t plus kx, आप इसको solve कर लेगे, आपको stationary wave का resultant हो जाएगा, और solve करने के बाद यह कुछ इस तरीके से आ जाती है, 2a cos kx sin omega t, यह आपके पास stationary wave की equation बन जाती है, यानि जो resultant wave आती है, उसका amplitude डबल हो जाता है, clear हुआ, आप देखो, अगर मैं इसको थोड़ा सा manage करता हूँ, इसके respect में, sin omega t के, तो इस पूरे को मैं एक नया amplitude माल लेता हूँ, तो y is equal to क्या होगा है, a sin omega t, से अगर मैं इसो compare करता हूँ, तो resultant stationary wave की frequency वो ही रहती है, लेकिन उसका amplitude जो होता है, resultant wave का, वो कितना हो जाता है, 2a cos kx, अब यह amplitude cos के factor पर depend कर रहा है, तो कभी amplitude maximum 2a हो जाएगा, और कभी यह minimum हो जाएगा, cos 0, cos 0 की value क्या होती है, 1, और cos 90 की value, 0, तो अगर हमारे पास, x को मैंने 0 कर दिया, तो इसका मतलब जो amplitude हो जाएगा, वो कितना हो जाएगा, 2a, तो जहां पर x 0 होगा, वहा amplitude 2a हो जाएगा, और जहां पर x maximum होगा, वहाँ पर amplitude 0 हो जाएगा, x maximum का मतलब 90 degree, 90 degree मतलब लेंबडा बाइ 4, यह सब चीज़ें आपके mind महुने चीज़ें, तो 90 degree को क्या लिखते हैं, पाइबा टू लिखते हैं न, और वो क्या होता है, 2 पाइबा लेंडा, इस तरीके से सब काल्कुमेट करते हैं, बासन में आया, दूसरी तरफ, जो हमारे पास resident होता है, resident में क्या होता है, यह हमारे पास resident boundary है, यह वेव हमारे पास गई, और जो reflected wave होगी, वो कैसी होगी, suppose this one is y1, this one is y2, equation कैसी बनेगी में देखें, अगर मेरे पास y1 है, हमारे पास a sin omega t minus kx, तो y2 वी कितना होगा हमारे पास, a sin, direction बदल गई, omega t plus kx, और मैंने बोला था कि इसमें 180 degree का change हो जाता है, 180 degree का change होने का मतलब क्या हुआ, कि इसमें phase difference 5 आ जाए, this is the difference in these two equations, तो जब आप इनका superposition करेंगे, तो y1 plus y2, तो जब इनको add करते हैं, तो देखो, इसको मैं simplify भी कर सकता हूँ, देखो, 180 plus theta कितना होता है, minus a sin omega t plus kx, ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, जब इन दोनों को add करेंगे बिटा, तो resultant wave जो direct आएगी, वो आएगी, minus of 2a sin kx cos omega t, और आप इसको एक साथ ले लेते हैं, तो यह अगर मैं सो compare करता हूँ, y is equals to a cos omega t से, तो आपको resultant wave का amplitude मिल गया, तो a is equals to 2a sin kx, जो free end होता है, वहाँ पर पॉस आता है, और frequency अभी भी omega ही रहेगी, stationary waves में resultant wave के frequency, primary wave के equal ही होती है, लेकिन अब देखो, जहाँ पर x zero हुआ, तो वहाँ पर amplitude भी zero हुआ, तो दोनों में बस difference यह ही होता है, दोनों का comparison में इस तरह दिखा देता हूँ आपको, देखें हैं, दोनों में सिर्फ फर्क यह होता है, कि जब x zero आता है, तो free end वाला maximum amplitude लेके आता है, और जब x zero आता है, तो resident वाला minimum amplitude लेके आता है, अब क्योंकि हमारे पास velocity wave की zero होती है, stationary waves में, तो इसका मतलब यह होता है, कि दो points के बीच में energy का तो transfer हुआ ही नहीं, तो there is no transfer of energy between two points in stationary waves, however, particle is disturbing from its position, so it means there will be a particle velocity, but the wave velocity will be zero in stationary waves, तो जहां पर हमारे पास maximum होता है, यह वाला section दिखाता हूँ, यह, इसको बोला जाता है anti-nodes, this is called anti-node, और यह जो होते हैं, यह कहलाते हैं हमारे पास nodes, बासन में आया है, दो consecutive nodes के बीच, अब क्योंकि देखो सीधी सी बात है, same phase में होते हैं हमारे पास, दो consecutive nodes या दो consecutive anti-nodes, जो होता है इनके बीच का, जो phase difference होता है हमारे पास, same होता है, और एक node और एक anti-node के बीच, हमारे पास phase क्या होता है, opposite होता है, तो आप देखो, अगर wave को देखते हैं यहाँ पर, यह complete wave है, तो यहां से यहां, यह हमारे पास lambda होता है, तो दो consecutive nodes के बीच की जो wavelength होती है और lambda by 2 होती है, या दो anti-node के बीच में भी lambda by 2 ही होगी, एक node और एक anti-node के बीच में कितना रह जाएगा बेटा, इतना सा चीछ समझ जाओ, पूरी problem solve हो जाएगी, अब problem कैसी बनती है, इसमें मैं बताता हूँ, अच्छा, एक चीज़ और समझाता हूँ आपको, जो यह stationary waves हो यह दो तरीके से possible, transverse stationary waves और longitudinal stationary waves, for example, जो आपकी जो resonance tube होती है, उसमें longitudinal stationary waves generate होती है, और जो आपका sonometer होता है, क्योंकि उसमें wire होता है, thread होता है, उसमें जो waves generate होती है, they are transverse stationary waves, so, sonometer is an example of transverse stationary wave, लिख देता हूँ है आपके, stationary waves, दो तरीके से हो गई, एक हमारे पास transverse हो गई, और दूसरी हमारे पास क्या होई, longitudinal होई, transverse का हमारे पास जो example है, that is sonometer, और longitudinal का जो example है, that is resonance tube, अब क्या होता है, कि जो longitudinal waves होती है, उसमें जो हमारे पास nodes और anti-nodes बंते होता है, जहां पर हमारे पास compression होता है, जो anti-nodes होते हैं, वहाँ पर क्या होता है, expansion, तो उस जगा पर pressure और जो density होती है, वो constant रहती है, तो महाँ पर जो variation होता है, वो minimum होता है, और जो nodes होते हैं, महाँ पर pressure और density maximum variate करती है, तो महाँ पर variation maximum होता है, clear? nodes में strain maximum होता है, और anti-nodes में strain minimum होता है, अब resonance tube में दो तरीके के हमारे पास cases बनते हैं, दो boundaries बनती हैं, एक होती हैं हमारे पास open और एक होता हैं हमारे पास closed, इसको बोलते हैं open organ pipe, और इसको बोलते हैं closed organ pipe, open organ pipe क्या होता है जिसके दोनों end open होता है this is called open organ pipe closed organ pipe क्या होता है जिसका एक end close होता है दोनों end तो close नहीं हो सकते तो open organ pipe में दो boundaries होती है दोनों की दोनों free boundaries होती है closed organ pipe में दो boundaries होती है जिनके से एक free होती है और एक open होती है अब देखो इसमें जो stationary waves generate होती है, वो कैसे generate हो सकती है जो minimum possibility क्या है, बेटा जो free end होता है, महाँ पर क्या बनता है anti node बनता है तो यहाँ पर और यहाँ पर दोनों पर anti node बनेगा, और हमने यह भी पढ़ा है कि दो anti nodes के बीच में node जरूर होता है तो यहाँ पर क्या बनेगा, node बनेगा तो this is the minimum possibility तो wave कैसी बनी, यह कुछ इस तरीकी से बनेगी तो एक anti node यह रहा एक anti node यह रहा तो यानि open organ pipe में even number of anti nodes होते है और odd number of nodes होते है अगर 4 anti node है तो 3 node बनते हैं, बासन में आ रहा है जो closed organ pipe होता है क्योंकि यहाँ पर तो anti node बनना mandatory है और यहाँ पर हमारे पास node बनना है तो minimum possibility क्या है एक anti node एक node, तो minimum possibility यह है यहाँ पर यह इस तरीके से बनेगा clear दूसरा problem solve करने का तरीका क्या है कोई ज़्यादा बड़ा logic नहीं लगा न देखिए मैंने अभी आपको बोला था कि दो consecutive anti nodes के बीच जो length होती है वो कितनी होती है lambda by 2 एक anti node एक node के बीच में जो length होती है वो कितनी होती है lambda by 4 suppose the length of this organ pipe is L so V is equals to how much V is equals to L lambda V is the velocity of wave and is the frequency lambda is the wavelength तो अगर आपको इस situation में जो lowest frequency calculate करनी है जिसको मैं क्या बोलूँगा fundamental frequency तो वो कैसे निकलेगी मिटा तो ऐसे निकलेगी and is equals to V upon lambda lambda की value किसके equal हुई this lambda by 2 is equals to L तो मैं लिख सकता हूँ V upon 2L this is the fundamental frequency clear हुआ बहुत easy होती है problem solve करना कोई formula याद नहीं करना देखो इसमें closed organ type में यहाँ पर L किसके equal है बिटा lambda by 4K wavelength कितनी होगी 4L होगी तो अगर मैं यहाँ पर N is equals to V upon lambda लगाता हूँ तो V upon 4L this is the fundamental frequency in closed organ pipe open organ pipe की होगी closed organ pipe की होगी अच्छा दूसरा अगर मैं थोड़ा और जोर से ब्लो कर देता हूँ air तो क्या होगा तो उस case में अगर बीच में अभी एक नोड़ बना तो बीच में पीटा दो नोड़ बन जाएंगी यही तो possible हो सकते है तो अब हमारे पास कुछ ऐसे रह जाएगी situation तो इस case के अंदर हमारे पास क्या हो जाएगा एल तो नहीं बदली लेकिन अब देखो लैम्डा कैसे चेंज होगी यहाँ पर यह distance होगी 1 यह distance होगी 2 यह distance होगी 3 यह distance होगी 4 तो यह हो जाएगे मारे पास 4 times of lambda by 4 तो यह पूरी length है मारे पास एक antinode से दूसरे antinode तक हमारे पास lambda by 2 दूसरे antinode से यहां तक lambda by 2 तो यह हो जाएगी lambda by 2 plus lambda by 2 that is lambda now l is equal to lambda तो अब जो next frequency आई वो v upon l होगी lambda is equal to l तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ twice of v upon 2 l भी तो लिख सकता हूँ तो इसको मैं लिख सकता हूँ twice of n1 इसको n1 करो इसको n2 कॉल करो तो जो next frequency बनी that is twice of n1 fundamental की डबल होगे कि इसमें देखो क्या होता है नोसमें अगर हमारे पास थोड़ा और जोर से में एयर ब्लो करता हूँ तो यहां पर बीच में क्या हो जाएगा मारी पास एक नोट इदर आजाए तो यह हमारे पास इस तरीक इस हो जाएगा तो अब या से हां तक कितना हो जाएगा, देखो, या से या तक होगी lambda by 2, और यह हो जाएगे मारे पास lambda by 4, lambda by 4 plus lambda by 2 extra हो जाएगा, सो, तो कितना हो जाएगा मारे पास याँ, I think 3 lambda by 4, तो अब इस case में जो lambda है, वो कितना हो जाएगा, 4L upon 3 तो अब अगर मैं N2 निकालता हूँ तो N2 is equals to V upon lambda that is equals to 3V upon 4L तो इसको मैं लिख सकता हूँ 3 times of N1 तो open organ pipe में double हुई थी closed organ pipe में 3 times हो गए तो यही reason है कि closed organ pipe में जो frequencies का जो ratio होता है वो हमेशा odd होता है इनको harmonics भी बोलते हैं तो closed organ pipe में odd numbers of harmonics होते हैं अगर मैं यहाँ पर इसकी बात करता हूँ open की N1, N2 N3 and so on तो first हमारे पास one, दूसरे का second, तीसरे का third, इसका fourth इसमें हमारे पास क्या होते हैं even and odd both possible है clear हुआ भीटा? कोई problem यहाँ पे? इसको बोलते हैं हमारे पास fundamental frequency fundamental this is called first overtone overtone का मतलब चाहाँ होता है fundamental frequency के कितने times हमारे पास next frequency that is the overtone पहले के उपर की जो भी है this is called second overtone इसको बोलते हैं first harmonic, second harmonic, third harmonic यह terminology आपके clear होने चाहे हैं ठेक है? तो इसमें बलते हैं even and odd both harmonics open organ pipe है closed organ pipe में सिर्फ odd harmonics बनते हैं this is called first fundamental frequency first overtone, second overtone, third overtone तो अगर बोलता है closed organ pipe में first overtone कहाँ पे आती है? three times of fundamental first overtone in open organ pipe two times of fundamental clear हुआ भीटर? yes sir अगर open organ pipe और closed organ pipe दोनों same length के हैं यह question बहुत बंते हैं अगर दोनों के length same है तो open organ pipe पी तो frequency है वो closed organ pipe की frequency के double होती है if open and closed pipe have same length then the frequency for open pipe is twice of the frequency of closed pipe numerical करने में बहुत कामाने मादा है clear भीटर? yes sir अब इसके उपर जो experiment है हमारे पास को कौन सा है? resonance tube resonance में आपको पढ़ा चुका हूँ कल किया था हमने resonance क्या होता है तो resonance क्या होता है हमारे पास? जब हमारे पास natural frequency से जब match हो जाती है तो उस case में driven frequency की driving frequency और natural frequency जब match हो जाती है तो natural frequency पर जो amplitudes होते हैं वो large हो जाते हैं तो this is called the resonance तो resonance tube क्या होता है? कि इसकी help से हम sound की speed calculate कर लेते हैं अब कैसे calculate करते हैं वो मैं बताता हूँ resonance tube कैसा होता है? इसमें एक tube होती है इस तरीके के और नीचे से ये connect होती है एक pipe की तुरूँ और ये pipe यहां से होता हुआ एक दूसरी हमारे पास एक tube होती है वो थोड़ी narrow होती है इसके through के जाता है इस ये पूरा हमारे पास stand है ठीक है? इसी stand से हमारे पास ये भी clamp होती है और इसी stand से ये भी हमारे पास clamp rubber tube के पास एक pinch cock लगी हुई होती है ठीक है? यहां पर ये pinch cock होती है जिसकी होज़े से आप water flow को maintain कर सकते है ठीक है? आप क्या होता है? इसकी help से जो हमारे पास ये resonance tube होती है इसको बोलते हम resonance tube इसके इंदर water level को आप up and down कर सकते हैं ठीक है? और water level को जो measure करने के लिए इसके साथ एक आप स्केल भी लगा हुआ होता है जिससे आप उसको measure कर सकते हो कि भई आप water level कितना है हमारे पास तो आप उसको measure कर ले तो और आपके पास ही calculation होती है अब होता क्या है इसको कैसे calculate करते हैं? सबसे पहले आप क्या करते हैं? इस reservoir को इस तरीके से उपर नीचे करते हैं कि इस readiness tube में water level लगबग लगबग उपर तक fill हो जाता है टॉप तक fill कर दिया, बिल्कुल उपर तक ने लेते हैं लगबग लगबग मतलब आपने उपर से 15 cm छोड़ दिया और इसके बाद आपने क्या कि यह pinch clock को close कर दिया, आप reservoir को जब आप रख भी दोगे तो water level इसमें से नीचे नहीं होगा ठीक है, अब reservoir का आप यहां पर fix कर देते हैं, आप resonance tube में water level suppose इस height तक हमारे पास से fix हो गया तो इसके उपर का जो open area है वो इतना ही तो होगा बस, माली जी यह अभी length कितनी आई है, अब आपने क्या किया, एक tuning fork लिया और tuning fork को rubber pad पर hit करके इसके उपर लेकिया है, उपर लेकिया है तो आपने इस पर resonance चेक किया, resonance होगा तो अब आपको एक loud sound सुनाई देगी जब resonance होगा, तो अब आप क्या करेंगे, कोशिश करेंगे loud sound कहां पर सुनाई दिया, exactly तो loud sound नहीं आईगी अब आप water reservoir के help से water level धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे डाउन करते चलिए तो एक ऐसी level आएगे जहां पर आपको sound loud सुनाई देगे, तो वो जो loud sound नहीं वो first हमारे पास resonance क्रियेट वर्स करेंगे, तो आपने उसको call कर दिया L1, तो यह first resonance आया, तो जब first resonance आया, त तो इसका मतलब क्या हुआ, जो resonance tube है, वो एक closed organ pipe की तरहे treat कर रही है, क्यों कर रही है, क्योंकि यह हिस्सा free है, उसका यह हिस्सा हमारे पास rigid boundary है, तो यह हमारे पास first resonance इस तरही के सा आया, closed organ pipe का basic nature यह ही है, first frequency ऐसी generate होती है, आप जो यह length थी, कितनी ही आई थी बिटा, यह L1 length थी, और यहाँ पर अगर इसको मैं physics के recording calculate कर तो this length should be lambda by 4, तो इसका मतलब L1 is equals to lambda by 4, दूसरा, अब फिर हमने क्या किया, फिर दुबारे से उसको rubber pad पे hit किया, और फिर tuning fork लगा है, अब हमने reservoir से water level or down किया, अब करते, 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 वो loudness खतम होगी, एक stage के बाद फिर loudness आएगी, माल लीजिया, वो loudness यहाँ पर आई, और इस टाम इसकी जो टॉप से जो length है, वो कितनी है, हमारे पास L2, तो जो second situation बनी, वो क्या बनी, second situation का मतलब यह हुआ, situation ऐसे हुआ हुआ, अब हमारे पास माल लीजिये length L2 हुई, तो इस case में यह कितना हो जाएगा, 3 lambda by 4, अब ही calculate किया था, तो अब L2 कितना है बिटा, 3 lambda, लैमडा chain नहीं हो रहा है, तो अब इन दोनों से, अगर आप calculate करते हैं, L1 minus L2, तो यह हो जाएगा, lambda by 4, minus 3 lambda by 4, जब difference calculate करते हैं, तो lambda by 4, यहाँ से आपके पास lambda आ गया, 4 times of L1 minus L2, कोई problem यहाँ पर, ठीक है, तो आपने हमारे पास, यहाँ पर आपने दोनों case के इसके अंदर calculate कर लिया, है कि आपके पास, okay, अब अगर tuning fork की frequency आपको दी हुई है, क्योंकि वो तो नहीं बदलेगी, अगर आपको tuning fork की frequency given है, है, if N be the frequency of tuning fork, तो इसका मतलग, V is equals to N lambda होता है, where V is the speed of sound, N is the frequency of tuning fork आपको given है, और lambda आपने यहाँ से निकाल लिया, so this velocity of sound will be equals to 4N L1 minus L2, this is the speed of sound, so आप इसकी help से calculate करते हूँ, sound की speed, clear हुआ, कोई problem है आपे, अब इसमें आपको मैं एक चीज़ बताएता हूँ, जो हमारे पास, organ pipe के अंदर जो vibrations होता है, जो open organ, open end होता है, अब close end पे तो आपको पता, fixed boundary होती है, लेकिन जो open होती है, वो fixed नहीं होती, तो यहाँ पर थोड़ असा, यह exactly length नहों के, इससे थोड़ असा आगे बनता है, यह node, anti node जो होता है, वो exactly L पर ना बनकर, उससे थोड़ असा आगे बनता है, लेकिन हमारा measurement तो lambda का यहीं से होगा न, तो इसका मतलब यह होगा, कि हम जो L is equals to lambda by 4 ले रहे हैं, वो गलत ले रहे हैं, उसमें इतना section और आना था, इसको बोलते हैं हम end correction, और यह हमेशा open end पर होता है, और मैं इसको E से define करता हूँ, तो actually में, जो L is equals to lambda by 4 था, वो L is equals to lambda by 4 ना होगी, L plus E should be equals to lambda by 4 होना चाहिए, So this E is called end correction, तो यह आपको अगर एक्जाम में कोग problem है, तो उसमें यह तो यह mention करके देगा, otherwise यह आपको calculate कर देगा, तो इस तरीके से आप इसको calculate करते हैं, ठीक है, अब आपको मैं बता जेता हूँ, कि जो first हमारे पास जो lambda आई है, अगर वो 10 cm पर first resonance आया है, तो दूसरा resonance लगबग लगबग उसके तीन गुना के आसपास की आना है, क्योंकि देखो, यह अगर lambda by 4 हो तो यह थी टाइमस के आ रही है, and correction in resonance tube, सीधा E is equals to L2 minus 3 times of L1 upon 2, अब सीधा SL apply कीजिए, आपके पासेंट correction आजाएगे, clear, कोई problem, next is sonometer, sonometer क्या होता है, sonometer हमारे पास laboratory में अगर आपने किया होगा, यह एक तरह का हमारे पास wooden plank होता है, इस तरीके से एक wooden plank होता है, अब जैसे आप इसमें weight रखते हो, तो बैटा इसके अंदर एक tension के लिए टूती है, ठीक है, और यह वाला जो end होगा, यह भी एक तरह से closed end की तरह treat करेगा, क्योंकि यह touch कर रहा है, यह भी हमारे पास end, closed end ही होता है, तो हमें इन दोनों के बीच के ही vibrations observe करने होते हैं, और यह जो होता है, यह sound box कहलाता है, यह अंदर से hollow होता है, this is called sound box, इसमें hole होते हैं, जिसमें air होती है, अब जब हम इस string के अंदर, इसके string को vibrate करते हैं, tuning fork के help से, तो क्या होता है, इस के अंदर एक large sound सुनाई देती हैं, और इसके उपर वो कैसे पता चलता है, गर आप कई बर गलती हो जाती है, आप इसके उपर एक paper लो, उस paper को हलका सा band करके इसको उपर रख दो, ऐसे, उसको बोलता है rider, तो क्या होगा, जब हमार पास resonance होगा, तो यह router जो होगा तेजी से बड़े-बड़े amplitude के vibrate करने लगेगा और यह गिर जाएगा, तो इसके तो vibration आप वो देख सकते हो ना, तो जब वो vibrations होते हैं, तो गिर जाता है, तो हम कहते हैं कि अब यह resonance मार्ण है, तो उस time के parameter हम measure करते हैं, तो calculate करते हैं, अब होता क्या है, इसके इंदर मैं आपको बता देता हूँ, जो यह closed end है, तो basically यह भी closed हुआ, यह भी closed हुआ, तो अब मैंने आपको बता है, अगर य lambda by 2 ही रहेगी, तो L is equals to lambda by 2, तो obvious सी बात हैं हापर situation क्या बनी है हमारे पास, V upon 2L, अगर हमारे पास दूसरी possibilities होती है, वो क्या होती है, बीच में एक node और बन जाएगा, तो दूसरी possibilities यह हो गई, तो उस case में N2 निकलेगा, N2 is equals to how much, 2 into V upon 2L, तीसरी possibilities क्या बनेगी, यहाँ पर हमारे पास, एक और बन गया हमारे पास, तो तीसरी possibilities यह बन गई, तो तीसरी possibilities में N3 निकल जाएगा, that is 3 times of V upon 2L, तो किस की तरह treat कराएए, open pipe की तरह, open pipe में दोनों end same थे, open, यहाँ पर sonometer में दोनों end closed हुए, same, तो जब हमारे पास दोनों end similar होते हैं, तो उस case म even and odd both harmonics exist, और जब हमारे पास opposite ends होते हैं, तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ odd harmonics होते हैं, बासंग में आया, तो यहाँ पर भी हमारे पास N1 ratio, N2 ratio, N3 अगर मैं calculate करता हूँ, तो 1 ratio, 2 ratio, 3 इस तरह से calculate होता हुए, यह हमारे पास sonometer पे best problem साथ है, इस तरीके, clear हुआ, इस में आपके पास सिर्फ एक topic रह गया है, and that is Doppler effect, अब Doppler effect बहुत easy है, Doppler effect के लिए, आपको कुछ चीज़े याद रखनी जरूरी है, जैसे, Doppler effect में क्या होता है, कि दो चीज़े होती है, एक होता है मर पास source, source क्या होता है, जो frequency generate करता है, एक होता है observer, observer क्या होता है, जो frequency को सुनता है, observe करता है, ठीक है, तो source की भी अपनी velocity होगी, Suppose the velocity of source is denoted by Vs, and the velocity of observer is denoted by V0, अब वो जो सुनेगा, वो क्या सुनेगा, sound सुनेगा, सो उसको बोलेंगा velocity of sound, और velocity of sound को मैं सिर्फ V से define करता हूँ, velocity of sound is V, समझना problem कैसे solve करना, Doppler effect क्या बताता है, due to the relative motion of source and observer, the frequency of sound changes, this is called the Doppler effect, in sound, ठीक है, और अगर यह हमारे पास light में हो जाता है, और अगर यह हमारे पास light में हो जाता है, Doppler effect sound और light दोनों में exist करता है, sound का case में आपको समझा रहा हूँ, कि अगर हमारे पास source की speed Vs है, observer की speed V0 है, sound की speed V है, और source ने जो frequency generate करी है, वो end करी है, तो observer जो frequency सुनेगा, वो कुछ और ही हो, माली जो observer ने frequency सुनी, end dash, तो end dash will be apparent frequency, और end is what, actual frequency, या इसको real frequency भी बोलते हैं हमारे पास, ठीक है, तो end dash के respect में जो wavelength होगी, that is apparent wavelength, actual frequency के respect में जो wavelength होगी, that is called, actual frequency, अब देखो, इनके बीच का relative motion है, तो relative motion दो object है, तो चार तरीके के relative motion बन सकते हैं, पहला चीज ये है, कि अगर ये source है, और अगर ये observer है, तो पहला case में आपको क्या बता रहा हूँ, कि जब हमारे पास source जो है, वो move कर रहा है, और observer जो है, वो rest पर है, दूसरा case क्या बन सकता है बिटा, और observer भी rest पर है, और चोथा case क्या बन सकता है, कि जब हमारे पास source भी move कर रहा है, और observer भी move कर रहा है, तो दिरा four possible cases, अब इसमें भी एक छीज बन सकती है, source observer की तरफ जा रहा है, source observer से दूर जा रहा है, observer source की तरफ जा रहा है या observer से दूर जा रहा है rest में तो कोई नहीं होगा अब मूँ में क्या हो सकता है अगर ये दोनों एक दूसरे को approach कर रहे है या दोनों एक दूसरे से दूर जा रहे है या एक approach कर रहा है दूसरा दूर जा रहा है या हमारे पास दूसरा दूर जा रहा है एक आप्रोच कर रहा है तो देरा फोर केसी जिन सिंगल सिट्वेशन तो कैसे अब इतनी situation बनती है तो इतने ही फॉर्मुले बनते हैं तो अब देखो इसमें calculate कैसे करना है देखो हमेशा ध्यान रखना कुछ method बता रहूंगा जो apparent frequency होती है अब यह देखना है किसमें प्लस होगी किसमें माइनस होगी अब आप आपके दिमाग में क्या होना चाहिए आपके दिमाग में एक concept clear होना चाहिए concept क्या है हमारे पास जब हमारे पास सोर्स और observer के बीच का distance कम होगा frequency बढ़ेगी जब उनके बीच का distance ज्यादा होगा तो frequency घटेगी बस यह ध्यान नहीं separation इंक्रीजिज़ और अगर सेपरेशन डिक्रीज होता है तो एंडेश इंक्रीज होता है यह यह पेरामीटर्स क्लियर होगे अब देखो फॉर्मुले कैसे बनें पहला केस जब हमारे पास source vs speed से चल रहा है और observer रेश्ट पे है तो वी नौट कितना हुआ 0 तो apparent frequency will be equals to n times of ओपर तो 0 ही हो जाएगा न वी प्लस माइनस 0 अपॉन वी प्लस माइनस vs तो जनल फॉर्मुला यह बन गया और जब हमारे पास यह एक दूसरे के पास आ रहे हैं तो frequency बढ़नी चाहिए तो यह कब बढ़ेगा जब यह कम होगा तो इसका मतलब इस एंड़ इस इकवस्टो वी अपॉन वी माइनस vs times of n और जब यह दूर जा रहा है तो क्या होगा यह तब होगा जब यह बढ़ेगा तो इस एंड़ इकवस्टो वी अपॉ वी प्लस वी यह बढ़ा तो यह कम होगे सव्जमें आया केस V plus Vs, Vs 0 है, अब उपर देखना है, जब उनके बीच का distance कम हो रहा है, तो frequency बढ़ेगी, तो उपर हमारे पास plus होगा, और जब उनके बीच का distance बढ़ रहा है, तो frequency कम होगी, तो N dash is equals to V minus V note हो जाएगा, इससे easy method नहीं हो सकता, कभी गलती नहीं हो, दोनों rest में हैं, तो N dash will be equals to N, there is no change in frequency, क्योंकि उपर भी V, नीचे भी V, V से भी cancel होगा, अब एगर दोनों move कर रहे हैं, एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, तो एक बार बताओ distance कम हो रही है, तो apparent frequency बढ़ेगी, तो उपर तो होगा plus और नीचे होगा minus, ये दोनों जब एक दूसरे की करफ आ रहे हैं, क्योंकि उपर वाला बढ़ना चाहिए, नीचे वाला कम होना चाहिए, और अगर एक हमारे पास opposite जा रहा है, और दूसरा उसके पास आ रहा है, तो यहाँ पर यह देखना पड़ेगा distance बढ़ रही है, गट रही है, relative motion में, अगर distance बढ़ रही है, तो हमारे पास क्या करेंगे, यह लगा देंगे, घट रही है, तो हमारे पास इसको minus कर देंगे, इसको plus कर देंगे, that's all, Doppler Cutter, इसके अलावा और कोई तड़ीका ही नहीं है, Doppler को, इससे easy करने का, clear हुआ विटा, technical waves में, यह है, इसमें कुछ छोटे बहु इसके उपर कोई नहीं कराने, ठीक है, चालो, बाके कल करते हैं.